दोस्तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं दुनिया का वो हिस्सा जहां पर इंसान अभी तक नहीं पहुच पाया लेकिन उसको जानने से पहले आप लोग हमारी चनल फैक्ट्व वैट को सब्सक्राइब कर ले दोस्तो तकनीक ने इतनी तरक्की कर ली है कि लोग कहने लगे है कि दुनिया बहुत छोटी हो गई है इंसान को लगता है कि उसने ये दुनिया पूरी देख ली है इसलिए अब इंसान धर्ती से परे जिंदगी की तलाश में जुटा हुआ है सोर मंडल और इसके बाहर आंतरिक्ष्यान भेजे जा रहे है ब्रह्मान में करोडो किलोमेटर दूर देखने की कोशिश हो रही है पर क्या वाकई हमने इस दुनिया का हरकोना खोड़ डाला है क्या अब इनसान की नजर से इस धर्ती पर कुछ भी छुपा हुआ नहीं है ये सवाल उठा है परियावरण विग्यानिक डॉक्टर जूलियन बेलिस की खोई से डॉक्टर जूलियन प्रकरति के सन्रक्षन का काम करते है वो परियावरेण वेज्यानिक है इन दिनों वो अर्थ की एक नई सीरीज के लिए काम कर रहे हैं इस सीरीज की शूटिंग 2012 में अफरीका में शुरू हुई थी उन्होंने इस दोरान एक तजुर्बा साजा किया तो दुनिया हैरान रहे गई वो अफरीका में शूटिंग के दोरान ऐसी जगे जा पहुचे जहां आधुनिक दोर का इनसान कभी नहीं पहुचा था ये अफरीकी देश मोजांबिक के उतरी इलाके में स्थित एक पहाड़ी माउंट लीकों की खोज का किस्सा है डुक्टर जूलियन दुनिया भर में ऐसे ठीकानों की तलाश करते है जिने तरक्की की ठोकर मार कर छेडा नहीं गया है जैसे की दक्षिन अफरीका का माउंट माबू उपग्रहों, ड्रोन, कैमरा ट्रैकिंग और रिमोट सैंसिंग की मदद से डुक्टर जूलियन और उनकी टीम ऐसे अंच्छोय इलाकों की खोज करती है और इसके बाद इन जगों के नक्षे बनाए जाते है अफरीका की सैर के दोरान ही ड्रोन जूलियन ने माउंट लीकों को देखा था ये पहाडी धलांदार नहीं है बलकि एकदम सीधी है इसलिए इस पर चड़ना बहुत बड़ी चुनोती है करीब 700 मीटर उची इस पहाडी पर हरियाले के दाग धब्बे है और पहाडी के भीतर की तरफ गहरे हरे जंगल है असल में ये पहाडी कभी एक जुआला मुखी थी जिसके शान्त होने के बाद यहां हरियाली पनपने लगी 2012 में इसे देखने के पाई साल बाद यानि 2017 में डॉक्टर जूलियन और उनके टीम माउंट लिको को नए सिरे से तलाशने पहुची स्थानिय लोगों की मदद से उन्हें ये पता चला कि अब तक कोई भी इस पहाडी के सिरे तक नहीं पहुचा सैटेलाइट तस्वीरों की मदद से उन्होंने पहाडी तक पहुचने का रास्ता कोजा इसके बाद वो गाड़ी के जरीए पहाड़ी के बेस तक पहुचे यहां से आगे का रास्ता उन्हें और उनकी टीम को पैदली तै करना था इस जौला मुखी की 700 मिटर उची दिवारों के पार क्या है ये पता लगाने के लिए एक ड्रोन को बेजा गया दिक्कत तब हुई जब ये ड्रोन वापसी में रास्ता बटक गया हलाकि बाद में बड़ी मशक्कत से इसे सही रास्ते पर दोबारा लाया गया इसके बाद ड्रोन को दोबारा मौंट लिको जौला मुखी के मोहाने पर भेजा गया इस बार ड्रॉन जो तस्वीरे लेकर आया वो हैरान करने वाली थी अंदर जंगली बैलों का समराज्य था परिंदे अबाद थे ऐसा लगा कि मानो माउंट लीकों के अंदर एक अलग ही दुनिया अबाद थी इन तस्वीरों को देखकर डॉक्टर जूलियन और उनके साथ ही बहुत उसा ही थे उन्होंने जौला मुखी की 700 मीटर उची दिवारों को पार कर जाने का फैसला किया ये सीधी और तीकी चड़ाई बेहद मुश्किल थी जब दिवार जैसी पहाडी को चड़ कर डॉक्टर जूलियन की टीम जौला मुखी के अंदर पहुची तो वहाँ उन्हें एक से एक दिल्चस्प चीजे मिली पोधों की नई प्रजातिया मिली, तितली की एक नई नसल मिली तमाम तरह के परिंदे भी देखने को मिले वज्यानिकों का मानना है कि इस धर्ती पर जीवों की जितनी प्रजातिया मुझूद है उन में से केवल एक चोथाई का ही नमांकरन हुआ है डॉक्टर जूलियन और उनकी टीम ने माउट लिकों के भीतर मुझूद कई नई प्रजातियों को खोजा मीठे पानी का एक केकड़ा भी मिला कई ऐसे छोटे स्तंधारी जीव मिले जो इससे पहले कभी सुने और देखे नहीं गए सापों के नई प्रजातिया भी देखने को मिली वहां कुछ ऐसी चीजे में मिली जिनोंने विज्ञानिकों की टीम को हैरत में डाल दिया वहां पर कुछ मिट्टी के बरतन उल्टे पड़े हुए मिले यानि डॉक्टर जूलियन की टीम से पहले भी इनसान के कदम इस जुआला मुकी के भीतर पड़ चुके थे उन लोगों का अंदाजा है कि कोई वैद्य यहां पहले आया था जिसने कोई तंतर मंतर की पूजा की थी ताकि यहां से निकल रहे पानी की रफ़तार कभी कम ने हो डॉक्टर जूलियन का कहना है कि माउंट लिको की खोज से एक बात तो साफ है कि इनसान को कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि उसने इस दुनिया का हर कोना खोज लिया है अभी भी दुनिया में तमाम ऐसे ठिकाने हैं जो इनसान की नजरों से छुपे हुए है इस दुनिया में अभी भी बहुत कुछ ऐसा है जिसकी खोज होनी अभी बाकी है इस धर्ती के पास इंसान को चोकाने के लिए अभी बहुत कुछ है दोस्तों ये थी वो जगा जहां इंसान अभी तक नहीं पहुच पाया आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बोक्स में जरूर बताए और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथ ही साथ हमारे चैनल फैक्ट्यू वर्ल को सबस्क्राइब करें